श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, यदि आपके घर में आमदनी कम है और खर्चे बहुत ज़्यादा हैं, कुल मिलाकर यह बात है कि आपके घर में कमाई कम होती है और खर्चे बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे कि आप एक हज़ार रुपये कमाते हैं और डेढ़ हज़ार रुपये का खर्चा आपके घर में होने लगता है और आप तुरंत ही कमा कर लाते हैं और वह पैसा घर में टिकता ही नहीं है। आप कितनी ही कोशिश कर लें, आपके आमदनी से ज़्यादा आपकी उधारी बढ़ी हुई होती है, यानी आप उधार ले लेकर अपने घर में खर्चा चला रहे हैं, आपकी कमाई बहुत ही कम है। तो आप ekadashi के दिन छोटा सा एक उपाय करें जो कि पूजनीय श्री पंडित pradeep ji mishara द्वारा बताया गया है। इस उपाय को आप किसी भी ekadashi के दिन कर सकते हैं। अब हम बताते हैं क्या क्या सामग्री चाहिए। हमें चाहिए सात बेलपत्र और गंगा जल। सात बेलपत्री अच्छी साफ स्वच्छ देख करके ले लीजिएगा। उस सात बेलपत्री को आपको शिवलिंग पर समर्पित करना है और जो गंगा जल है उसे एक तांबे या पीतल के लोटे में डाल करके आपको नंदी के जो पांव उठा हुआ होता है उस पर आपको समर्पित करना है। यह उपाय आप ekadashi के दिन सुबह के समय करें, यानी जब भी आप पूजा करें या मंदिर जाएं उस समय पर आपको यह उपाय करना है। गंगा जल को आपको नंदी की पैर पर, जो ऊंचा पैर है वहां पर समर्पित करना है और जो सात बेलपत्र हैं उन सात बेलपत्रों को शिवलिंग पर समर्पित करना है और अपनी मनोकामना बोलनी है कि आपके घर में आमदनी होने लगे और आपके घर में धन की जो कमी है, आपके घर में व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, ये सब आप बातें भगवान शिव के सामने मनोकामना मांगे और बोलें। आपके घर में तुरंत ही बरकत होने लगेगी, आपकी समस्याओं का समाधान निकलने लगेगा। आप इस उपाय को किसी भी ekadashi को कर सकते हैं। आप पूजनीय श्री पंडित pradeep ji mishara द्वारा बताए गए बहुत से उपाय हमारे चैनल पर डले, उन्हें जरूर देख लीजिए। हमने हर एक उपाय में पूरी डिटेल के साथ समझाया हुआ है कि किस तरीके से आपको उपाय करना है, विधि भी बताई है, समय भी बताया है। आप पूजनीय श्री पंडित pradeep ji mishara द्वारा बताए गए बहुत से उपाय हमारे चैनल के द्वारा देख सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जब भी कोई उपाय बताएंगे आप तक सबसे पहले पहुंचेगा और आप उस उपाय को करके अपनी समस्या का समाधान निकाल पाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।